क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें S K B market dot in. S K B market dot in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके S K B market dot in से अब तक तीन लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। S K B market dot in, shopping सुकून के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
बिहार सरकार ने किया साल दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पेश। वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा, इस बजट से बिहार में नौकरियों का खुलेगा पिटारा। बीजेपी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने जनसभा को किया संबोधित। नीतीश कुमार पर साधा निशाना, कहा बिहार में नीतीश सरकार खत्म। एम एल सी और शिक्षक नेता केदारनाथ पांडे के बेटे आनंद पुष्कर लड़ेंगे, कहा पिता के सारे अधूरे सपने होंगे पूरे। मौसमी कर्मियों ने अपनी मांगों को लेकर मुख्य अभियंता कार्यालय में किया प्रदर्शन, कहा मांगे पूरी नहीं हुई तो होगा आंदोलन। मुजफ्फरपुर में भाजपा के मिलन समारोह का हुआ आयोजन, कई बड़े चेहरों ने थामा भाजपा का दामन। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का। बिहार सरकार ने साल दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए बजट पेश किया, जिसमें वित्त मंत्री विजय चौधरी ने पेश किया। बता दें कि इस बजट में पुलिस विभाग में पचहत्तर हजार पाँच सौ तिरालीस पदों की मंजूरी मिली है। साथ ही कुल नौ जिलों में नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में टेलीमेडिसिन सुविधा भी दी जा रही है। वित्त मंत्री का कहना है कि बिहार का बजट आकार में पिछले दस वर्षों से तीन गुना हुआ है। इसी के साथ विकास दर के मामले में देश तीसरे स्थान पर है। बजट में महिलाओं के उत्थान के लिए नारी शक्ति योजना में साठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जिसमें महिलाएं आत्मनिर्भर बनेंगी।
मुजफ्फरपुर में बनवारी लाल कॉलेज के मैदान में भाजपा ने मिलन समारोह का आयोजन किया। इस कार्यक्रम में बिहार सरकार के पूर्व मंत्री, पूर्व महापौर और जे डी यू के सक्रिय अपने हजारों कार्यकर्ताओं के साथ भाजपा में शामिल हुए। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व मंत्री, भाजपा जिला अध्यक्ष सहित कई भाजपा के विधायक और नेता उपस्थित रहे।
साथियों, जो गाय घाट के लोग बराबर कहते थे कि जल्दी शामिल होइए, जल्दी शामिल होइए, मैं इनके सामने में कह रहा हूं कि पिछले सात आठ वर्षों से मैं शामिल होने के लिए प्रयासरत था। और हमारे जो जिला अध्यक्ष है भाई रंजन जी, माननीय राम सूरत राय जी, सब लोग जानते थे कि अशोक।
लालू जी के गोदी में जाकर बैठ गए हैं। पूरे बिहार की जनता हरगिज नहीं चाहती है कि फिर से बिहार में उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार पाँच का दौर आए। और मैंने पहले भी कहा था कि जिन्होंने भी उस जंगल राज का विरोध किया था उन सभी का स्वागत भारतीय जनता पार्टी में है। आज अजीत कुमार जी, अशोक जी और सुरेश जी ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की है।
प्रभावी लोग जो हजारों की संख्या में सम्मिलित हुए हैं। साथ साथ आज अशोक जी जो पूर्व में भारतीय जनता पार्टी में थे, किसी कारण से आ, कहीं थे, आज उन्होंने कई वर्षों के बाद भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की। उनके साथ भी हजारों लोगों ने आज सम्मिलित हुए हैं। आज मुजफ्फरपुर के सुरेश जी पूर्व महापौर और उनके साथ भी कई लोग सम्मिलित हुए हैं।
बी जे पी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए बिहार की महागठबंधन सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जिस जंगल राज के खिलाफ बिहार में सरकार बनी, आज उसी जंगल राज के साथ दोस्ती कर बिहार में नीतीश सरकार चल रही है। वहीं गठबंधन के सवाल पर उन्होंने कहा कि अभी हम अपनी ताकत बना रहे हैं और अगले सात महीने तक बिहार के सभी अड़तीस जिलों में तैयारी करेंगे।
बिहार की सरकार जिस मुद्दे को लेकर के इसके पहले सरकार बनाई गई, गुंडा राज, जंगल राज, गुंडा राज नहीं जंगल राज, और उसी जंगल राज से फिर दोस्ती करके सरकार चल रही है। और सरकार को तोहफा जिस दिन शपथ लिया उसके दूसरे तीसरे दिन देखा कि सड़क पर धुआंधार गोलीबारी चली, घंटों चलती रही। तो वही तो है सरकार, रोज लड़ाई हो रही है। देखिए, जरूरत आज जैसे सरकारों को या देश के नेताओं को सीख लेनी चाहिए। अपने ही देश का एक प्रदेश है तमिलनाडु, पाँच सौ ऐसे कॉलेज बनाया, निःशुल्क छात्रावास है, निःशुल्क भोजन है, फ्री शिक्षा।
के जी से लेके पी जी तक निःशुल्क शिक्षा दे रही है पाँच सौ कॉलेज खोल करके तमिलनाडु की सरकार। फिर ये सरकार बिहार को क्यों इतना, चाहे बिहार हो चाहे यू पी हो चाहे कोई स्टेट हो, हम दूसरे देश से नहीं, अपने तमिलनाडु अपने देश का एक प्रदेश उससे सीख लेना चाहिए कि एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा जो व्यवस्था तमिलनाडु ने किया है वो व्यवस्था बिहार सरकार क्यों नहीं कर रही है। कल इसी मुद्दे पर मैं यू पी सरकार को घेरूंगा सदन के अंदर कि आप इन्वेस्टर समिट करने जा रहे हो, अच्छी बात है, बाहर से आना चाहिए, लेकिन अपने देश में अपने प्रदेश में जब एक स्टेट पाँच सौ कॉलेज के जी से लेके पी जी तक निःशुल्क दे रहा है बच्चों को शिक्षा, तो फिर आप क्यों नहीं दे रहे हो? ये बात यहाँ क्यों नहीं लागू होती है बिहार में? जब कहीं भी देश में जाइए तो अशिक्षा के मामले में, गरीबी के मामले में बिहार का नंबर आता है, बेरोजगारी के मामले में।
राजद सुप्रीमो लालू यादव के साथ पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और सांसद मीसा भारती को कोर्ट ने समन भेजा है, जिसके बाद सियासत तेज हो गई है। बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने कहा है कि बी जे पी लालू यादव से डरती है। हमने बिहार से बी जे पी का सफाया कर दिया, अब आने वाले समय दो हज़ार चौबीस में देश से भी सफाया कर देंगे।
मोदी ऐसा मोदी सबको भगा रहे हैं। नीरव मोदी को भगाए ना, अपना कड़ाई लेके भाग गया, भागने वाला है। और मोदी जी सहायता अथी पूछ रहे हैं, समय से डर है बिहार में, लालू जी से डर है, इसीलिए हम लोग को बनना चाहता था। हम लोग बनाए वाला आदमी थोड़ी है और ना भागने वाला आदमी है।
नालंदा में जन अधिकार पार्टी युवा जाप नेता राजू दानवीर परिषद के प्रदेश अध्यक्ष एक निजी कार्यक्रम में पहुंचे, जहां उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात की और विधानसभा क्षेत्र के कई कार्यक्रमों में शिरकत भी की। इस दौरान उन्होंने दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में लगभग सभी सीटों पर चुनाव लड़ने की संभावना जताई। वहीं केंद्र सरकार और राज्य सरकार की रैलियों पर भी उन्होंने कहा कि विपक्ष अगर किसी मुद्दे को लेकर रैली करता है तो यह बात समझ में आती है, लेकिन जो केंद्र और राज्य सरकार में रहते हुए इन पार्टियों को रैली करने की जरूरत पड़ गई है।
केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, उसको रैली करने की क्या जरूरत है भाई? विपक्ष रैली करता है किसी मुद्दे को लेके, इशू को लेके, तो समझ में आता है, लेकिन जो सरकार में है, केंद्र सरकार हो, कुछ दिन पहले देखिए रैली, बिहार सरकार हो पूर्णिया में रैली तो कोई पटना में रैली। जो विपक्ष में है या कोई दूसरी पार्टी है, किसी इशू को लेके, मुद्दे को लेके सरकार से मांग कर रही है, रैली कर रही है, धरना कर रही है जनता को मुद्दा को लेके, तो समझ में आता है। लेकिन सरकार में रहते भर में यदि आप रैली कर रहे हैं, आपको रैली की क्या जरूरत पड़ गई?
दिवंगत एम एल सी और शिक्षक नेता केदारनाथ पांडे के पुत्र आनंद पुष्कर चुनाव लड़ेंगे। बता दें कि पुष्कर महागठबंधन की ओर से एम एल सी प्रत्याशी होंगे। चुनाव की तैयारी आनंद पुष्कर ने शुरू कर दी है। मोतिहारी पहुंचे आनंद पुष्कर ने जिले के विभिन्न स्कूलों का दौरा किया। इस दौरान सभी शिक्षकों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने अपने पिता केदारनाथ पांडे को याद करते हुए कहा कि दो हज़ार बाईस का साल हमारे लिए सही नहीं रहा। हमारे भाई और पिता दोनों का साथ छूट गया। अब हमारा संकल्प है कि जो शिक्षकों के जो अधूरे सपने रह गए हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास किया जाएगा।
देखिए, अभी यह जो बिहार विधान परिषद का सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र का यह उपचुनाव हो रहा है और मैं जो है कि लगातार प्रत्येक विद्यालय में पांच जिला आते हैं, छपरा, सिवान, बेतिया, मोतिहारी, गोपालगंज, और पांचों जिला में विगत कई वर्षों से घूमते भी रहा हूं, क्योंकि हमारे पिताजी लगातार इस बातों को कहते थे कि हमारे दो परिवार हैं, एक परिवार वह है जो हमारे साथ घर में है और दूसरा परिवार वह शिक्षक समाज है जिसके लिए उनका जीवन समर्पित रहा है। वह एक शिक्षकों की आवाज़ थे, सड़क से लेकर सदन तक शिक्षकों की समस्याओं को गंभीरतापूर्वक उठाते थे और उनके निराकरण के सारे कार्यों को कराते आते भी रहते थे।
खबर रोहतास जिले के डेहरी से है, जहां मौसमी कर्मचारियों ने चीफ इंजीनियर कार्यालय पर अपनी मांगों को लेकर जमकर धरना प्रदर्शन कर नारेबाजी किया। उनका कहना है कि सरकार मौसमी कर्मचारियों को सिर्फ साल में पाँच से सात महीने तक रखती है और समय पर वेतन का भुगतान नहीं करती है। साथ ही काम के समय कोई घटना नहीं घटती है तो उसका मुआवजा भी नहीं देता, देते हैं। बता दें कि सरकारी विभाग में काम करने पर सरकार नियमानुसार कर्मचारियों को परमानेंट करने वाली थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके कारण कर्मचारियों ने में भारी आक्रोश है।
दूर जो आम आदमी एक्सीडेंट होता है, हम जब काम करते हैं, आप सीजन में रखते हैं, हमारी एक्सीडेंट हो जाता है, कहीं नहर में काम करते पिल्लू काट देता है तो हमको नहीं मिलता है। हम बार बार ये सवाल उठाते हैं कि हमें चार लाख के मुआवजा, दुर्घटना मुआवजा दिया जाए।
सात महीना के रोजगार है किसी के साथ सात महीना, और आधे मौसमी कर्मचारियों को आधे मौसमी कर्मचारियों को सात महीना रोजगार दिया जाता है, आधे मौसमी कर्मचारियों को पाँच महीना रोजगार दिया जाता है। हम लोग चाह रहे हैं कि सालों भर सेवा निर्मित किया जाए। क्योंकि एक तरफ बिहार सरकार बात करती है कि अंतिम छोर तक पानी पहुंचाना है, तो जब तक सालों भर मौसमी कर्मचारी नहीं काम करेंगे अंतिम छोर पानी नहीं पहुंचेगा। सिर्फ पेपरबाजी करने से, भाषणबाजी करने से बिहार सरकार के अंतिम छोर तक पानी नहीं पहुंच सकता है।
राजेंद्र जी, राजेंद्र जी।
इसलिए हम लोग विचार रहे हैं कि सालों भर हम लोग कार्य करें और सेवानिवृत्त किया जाए, न्यूनतम राशि इक्कीस हजार किया जाए।
मौसमी प्रदर्शन धरना कर रहे हैं, उनके डिमांड तो अभी उनसे बात करने पर अभी तो धरना में है, देखेंगे उनसे बात किया जाएगा क्या उनका मांग है।
मांग के अनुसार उस पर हम लोग नियमानुसार कार्रवाई करेंगे उस पर।
नालंदा में विरासत बचाओ नमन यात्रा की तैयारी को लेकर राष्ट्रीय लोक जनता दल के कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता अर्जुन कुशवाहा ने किया। इस मौके पर पार्टी नेता सोनू कुशवाहा ने कहा कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा की ओर से विरासत बचाओ नमन यात्रा की शुरुआत की जा रही है, जो पंद्रह मार्च को नालंदा के एकंग सराय प्रखंड के महान स्वतंत्रता सेनानी लाल सिंह त्यागी के आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण के साथ शुरू होगा। उसके बाद बिहार शरीफ अंबेर चौक पर स्वतंत्रता सेनानी गुरु सहाय बाबू के आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण होगा और सभा को संबोधित करेंगे।
कुछ पेशेंट, एक पेशेंट है, उसको जब डेथ सर्टिफाई किए तो आकर एक बुजुर्ग आदमी आकर हमको मेरे साथ हाथापाई किए, अभद्र व्यवहार किए, और जिससे तो बहुत दिक्कत पहुंचा, मैंने पहुंच रहा है और उनके साथ भी कुछ कार्रवाई किया जाए।
क्या लिख के आवेदन सी एस को दीजिएगा?
नहीं, लिख के आवेदन तो अब क्या दें उन लोग को। भाई अब जब गैस्पिंग ऑलरेडी गैस्पिंग में ही पेशेंट आया, उसको तो डेथ ऑलरेडी और कोल्ड बॉडी, पूरा शरीर ठंडा हो गया था।
रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए prime tv के साथ।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें S K B market dot in. S K B market dot in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके S K B market dot in से अब तक तीन लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। S K B market dot in, shopping सुकून के साथ।
सियासी दिग्गजों से जानेंगे राजनीतिक दांवपेच।
अफसरशाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी, सांसद से लेकर विधायक तक, आई ए एस से लेकर I P S तक सबसे होगी बात। शख्सियत शनिवार और रविवार शाम सात बजे सिर्फ prime TV पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करते हैं खबरों की ओर। खबर बिहार के नालंदा से है, जहां पुलिस सप्ताह के समापन के मौके पर एस पी डी एस पी समेत पुलिस के जवानों ने रक्तदान किया है। बता दें कि इस मौके पर एस पी अशोक मिश्रा ने कहा कि रक्तदान महादान है और स्वस्थ व्यक्ति को हर तीन महीने में रक्तदान करना चाहिए। बता दें कि इस मौके पर कई तरह के कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया, जिसमें लोगों के बीच पब्लिक फ्रेंडली पुलिस का अच्छा संदेश दिया जा सके। साथ ही मोटरसाइकिल जागरूकता रैली निकालकर लोगों से संपर्क कर उनसे सुझाव लिया गया, ताकि पुलिस की कार्यशैली को और बेहतर किया जा सके।
पुलिस दिवस के अवसर पर ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया गया है। इसमें नालंदा पुलिस के ऑफिसर्स और जवान जो हैं आज ब्लड डोनेट करेंगे और मकसद हमारा यही है कि हम लोगों को संदेश देना चाहते हैं कि पुलिस जो है आपकी रक्षा के लिए सदैव तत्पर है और हर तरह से है। तो ये एक बहुत अच्छा आयोजन है और मुझे लगता है कि इससे जनता में सही मैसेज पुलिस की ओर से जाएगा।
भागलपुर में पुलिस दिवस के मौके पर पुलिस ने रक्तदान शिविर का आयोजन किया, जिसका उद्घाटन वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने किया। वहीं इस शिविर में सैकड़ों पुलिस जवानों ने रक्तदान किया। शिविर में पुलिस अधीक्षक ने कहा, भविष्य में लोगों को रक्त की जरूरत पड़ती है, ऐसे समय में लोगों को समय पर ब्लड मिल सके और लोगों की जान बचाई जा सके, इसी मुहिम को लेकर यह कार्यक्रम रखा गया है। बाढ़ बख्तियारपुर थाना क्षेत्र के फोर लेन पर मोटरसाइकिल सवार महिला को ट्रक ने जोरदार टक्कर मारी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि महिला अपने पति के साथ जगदम्बा स्थान पूजा अर्चना के लिए जा रही थी, तभी अज्ञात ट्रक ने पीछे से ठोकर मार दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है और ट्रक चालक की तलाश में जुट गई है। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।
ये ट्रक वाला आया, मार के धक्का चल गया, मेरा बाप मर गया।
कहाँ मारा है?
मैं फोर लाइन पर,
फोर लाइन पे, बख्तियारपुर फोर लाइन पे।
बख्तियारपुर फोर लाइन पर
कहाँ जा रहे थे?
जगदम्बा था पूजा करने के लिए।
जगदम्बा। कहाँ से?
घर ताइनीपुर हुआ, ताइनीपुर से नालंदा बीन थाना।
कौन कौन थाना?
नालंदा के अस्थावा थाना क्षेत्र में भूमि विवाद में अड़तालीस डिसमिल खेत में लगी हरी फसल को नष्ट करने का मामला सामने आया है। पीड़ित ने मामले में एस पी को आवेदन देकर मदद की गुहार लगाई है। इससे पहले पीड़ित ने डी एम से भी मदद की गुहार लगाई थी। पीड़ित का कहना है कि उसमें अड़तालीस डिसमिल जमीन खरीदी थी, जिस पर अब कोई और दावा कर रहा है। डी एम के आदेश पर थाना अध्यक्ष ने दोनों पक्षों को बुलाकर फसल ना काटने की चेतावनी दी थी। इसके बाद भी दूसरा पक्ष जबरन महिलाओं से फसल को नष्ट करवा रहा है।
हज़ार उन्नीस में शमसुल हुदा से चौबीस डेसिमल ज़मीन खरीदा पिंकी देवी के नाम पर।
टोटल पिंकी देवी के नाम पर था।
चौबीस डिसमिल पिंकी देवी के नाम पर, चौबीस डिसमिल अवनीश सिन्हा के नाम पर।
जी।
दो पार्टनर का ज़मीन था, चौबीस चौबीस डिसमिल। दोनों में एक दो हज़ार उन्नीस में आया है, एक दो हज़ार सात में आया है चौबीस डिसमिल अवनीश सिन्हा के नाम पर।
किनसे खरीदे थे?
एक चौबीस डिसमिल शमसुल हुदा से और एक चौबीस डिसमिल सैयद सैयद शमसुल हुदा रिजवी से।
हम्म। ठीक।
अड़तालीस डिसमिल का प्लॉट वो दोनों हमारे पास खरीदारी में है।
हम्म।
दो हज़ार बाईस में सेम ज़मीन शमसुल हुदा ने, जबकि उनके हिस्से के मात्र चौबीस डिसमिल ही है ज़मीन, वो अड़तालीस सौ डिसमिल दो हज़ार चार जुलाई दो हज़ार बाईस को नैयर इकबाल के नाम पर ट्रांसफ़र कर दिया।
नवादा के सदर अस्पताल में मरीज की मौत के बाद परिजन ने जमकर हंगामा किया है। वहीं इस दौरान ड्यूटी में तैनात रहे डॉक्टर मनोज कुमार के साथ भी हाथापाई करते हुए मारपीट की घटना को अंजाम दिया है। मारपीट की घटना को देखते हुए ड्यूटी में मौजूद सभी लोगों ने अस्पताल छोड़कर भागना शुरू कर दिया। मौके पर स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पूरे मामले को शांत कराया गया। खबर पश्चिम चंपारण साठी थाना क्षेत्र के परसौना गांव से है, जहां बारातियों से भरी बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें एक की मौत हो गई जबकि दर्जनों लोग घायल हो गए।
जानकारी पर पहुंची पुलिस टीम ने सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। बता दें कि बाराती बस में सवार होकर घर लौट रहे थे, तभी रास्ते में नहर के पास बस पलट गई। वहीं बारातियों ने बताया कि बस तेज रफ्तार में थी और चालक नशे की हालत में था, जिसे बस अनियंत्रित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना की सूचना पर थाना अध्यक्ष उदय कुमार, दरोगा अरविंद सिंह और अन्य लोगों ने घटनास्थल पर पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया और दो जे सी बी बुलाकर बस में फंसे घायल बारातियों को बस का शीशा तोड़कर बाहर निकाला।
कल नेपाल से आते, ठीक है, शादी में। कौन था यही मतलब पास में मतलब साठी या वहीं पे आए थे हम लोग। कल की घटना तीन बजे करीब का मतलब ना बस एक्सीडेंट हो गया हम लोग का, बस ना पलटी हो गया था खाई में, वही सब ना सब घायल हो गए थे वहाँ पर। और एक भाई का मौत हो गया और दो भाई बहुत ना मतलब गहरे जख्मी थे, तो उन लोग रिफर करके भेज दिया अस्पताल में।
चालक
चालक भाग गया, फरार हो गया।
बारात आया था ये साठी।
अच्छा, साठी परसौना।
परसौना।
अच्छा, तो कैसे क्या हुआ?
तो हम लोग तो चल गए थे घरे। अब रात में उस बारह बजे बस आकर ड्राइवर ने अब रात में लिया गाड़ी पलटा दिया। हम लोग घर में गए थे तो फोन गया तो वहाँ से हम लोग को पता चला तो हम लोग आए हैं।
अच्छा, जो डेथ किया है क्या नाम है उनका?
ओम प्रकाश सर।
क्या वो आपका क्या है?
वो हमारा भतीजा है।
अच्छा, तो आप लोग की सूचना कैसे मिला है?
वो फोन किया है सर, यहाँ से यहाँ से फोन किया है कि ये बस उलट गया है।
क्या? अच्छा, क्या बताया गया था?
तो हम सोचा हमारा लड़का भतीजा सब उसी में है, एक भी लड़का भी हमारा ही है उसमें।
अच्छा, कितने लोग था बस में पता है?
बस में अब हम पता तो है पचास साठ जना था।
नेपाल से बारात झकरा मसियान पोखरिया थाना वार्ड नंबर दो से आई रहे। यहाँ बारात में घटना घट गई। हम
कहाँ बारात आई रहे?
परसौना।
अच्छा।
तो तीन बजे गाड़ी हाँक रहे बस, वो घटना घटल। आदमी के हमर बउआ फोन कैलक घर में जे नेपाल में, तो मोबाइल द्वारा फोन कैलक तो हमनी के आइल।
नालंदा के सारे थाना क्षेत्र इलाके के मानपुर गांव के पास ट्रक और मिनी बस की जबरदस्त टक्कर में तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि करीब दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं घायल युवक ने पूछताछ में बताया कि सभी लोग मिनी बस में सवार होकर तिलक समारोह में गए थे, जहां से लौटते वक्त तेज ट्रक और मिनी बस में टक्कर हो गई। वहीं घटना के बाद बस चालक और उप चालक बस छोड़कर फरार हो गए।
लोग वन बीघा गांव से जा रहे थे, माँ वहाँ क्या बोलता है रामपुर, बबन बीघा गांव से मानपुर हम लोग तिलक दे कर तिलक दे करके हम लोग लौट रहे थे।
कौन गाँव?
बबन बीघा आने के लिए हम लौट रहे थे, समझ गए ना।
अच्छा, हाँ।
उसी दरमियान में मान के चलिए यहाँ जब मानपुर आए ना, तब मानपुर में हम लोग को एक्सीडेंट हो गया।
जानकारी मिला कि हम लोग थाना पर थे, दूरभाष के माध्यम से ग्रामीणों के द्वारा वहाँ मिला कि वहाँ बस पलटी कर गया है हाईवा से। हम लोग जैसे थे तैसे जिस हालत में सभी थाने के पदाधिकारी और पुलिसकर्मी गए, वहाँ सहयोग किए।
अच्छा, कितने की मौत बताई जा रही है सर?
अभी तो तीन गो के बताई जा रही है, घायल बहुत से लोग हैं, हर आदमी।
अच्छा, अभी घायल कितने होंगे लगभग?
लगभग में अब तो बस में सवार कितना थे उतना नहीं हम लोग को आंकड़ा है।
सर ये लोग जा रहे थे कहाँ से कहाँ?
और तो पता ये बताने से मालूम हुआ कि बरबीघा के तिलक से लेकर के कहीं जा रहे थे।
नालंदा में साई मंदिर के पास अज्ञात चोरों ने घर में घुसकर पांच लाख की चोरी कर ली। घटना के संबंध में गृहस्वामी सुधीर कुमार ने बताया कि घर के सभी सदस्य घर में ताला लगाकर शादी समारोह में शिरकत करने गए थे। इसी का फायदा चोरों ने उठाते हुए महज एक घंटे के अंदर ही घर के अंदर घुसकर लॉकर का ताला तोड़ा और उसमें रखे आभूषण और तीस हजार नगद रुपए, दो मोबाइल फोन, घर की चाबी लेकर भाग निकले। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जांच कर रही है।
शादी में गेलियो पार्टी में तो अलियो तो कन्ना वाला खो खोल के रखे रहलियो तो देखियो तो बेगवे नहीं हको।
हम्म।
अथी कान वाला हलो दूगो टॉप्स नहीं हको, अंगूठी हलो नहीं हको, सिकरी हलो नहीं हको, पैसा के बैग हलो वो खत्म, चाबी हलो बैग में वहू खत्म, सब सब ले लेलको चोर।
भागलपुर कोतवाली थाना क्षेत्र के खलीफा बाग चौक के समीप एक रेस्टोरेंट में सिलेंडर ब्लास्ट होने से भीषण आग लग गई। घटना के बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल बन गया। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। बता दें कि रेस्टोरेंट में बिरयानी फ्राई किया जा रहा था, जिस दौरान रेस्टोरेंट में आग लग गई और रेस्टोरेंट में रखे चार सिलेंडर ब्लास्ट होने लगे। हालांकि घटना में किसी भी प्रकार की जानमाल की क्षति नहीं हुई है। बता दें कि इस घटना में करीब तीस लाख से अधिक की संपत्ति जलकर राख हो गई। बिहार की खबरों में इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें S K B market dot in. S K B market dot in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके S K B market dot in से अब तक तीन लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। S K B market dot in, shopping सुकून के साथ।